हेलो दोस्तों शॉक लिष्ट में आपका स्वागत है और आज हम काउंट करेंगे दुनिया की दस अंसुलजे रहस्य दस नहीं स्थान पर है वाइनिच मैनुस्क्रिप्ट वाइनिच मैनुस्क्रिप्ट ऐसी भाषा में लिखी गई है जो कि इस धरती की है ही नहीं और इस मैनुस्क्रिप्ट को कही सद्यों से इंसान समझने की कोशिश कर रहे हैं इसमें दर्शाय गए चित्रों से इसे समझने की कोशिश करी जा रही है लेकिन यहाँ अभी भी एक अंसुलजी गुद्धी ही है नमबर नौ पे है जैक दरीपर जैक दरीपर नाम आपने हॉलिवूड मूवीज और नाटकों में सुना ही होगा जैक अठारवी शताब्दी का सीरियल किलर था जिसने की लंडन में 11 औरतों का कतल किया था उसके शिकार जादातर वैशाय होती थी जिने वह बहुत बुरी तरीके से कतल करता था कौन था वो जैक दरीपर किसी को आज तक नहीं बता नमबर आठ पे है बर्मूडा ट्रैंगल बर्मूडा ट्रैंगल डेविल ट्रैंगल के नाम से भी जाम जाता है ये नॉर्थ अट्लैंटिक और्शन के वेस्टन पार्ट का रीजन है इस इस्थान पर कई हवाई और पानी वाले जाहाज बड़े ही रहसमाई तरीके से कायब हुए है और इस ट्रैंगल में जो भी चिट जाती है वो उसे अपनी आगोश में ले ले लेता है दिसंबर 1948 में एक अग्यात आदमी की लाश आस्ट्रेलिया के सुमॉल्टन बीच पे पाई गई उसकी जेब में एक पेपर का तुकड़ा था जिस पे लिखा हुआ था तमाम शुद और जब उन शब्तों को ट्रांसलेट किया गया तो उसका अर्थ निकला अंट गवर्मेंट ने उसके बार में पता लगाने की बहुत खुशुश करी लेकिन उसका अस्तितों एक रहस ही पाया गया नमबर 6 पे है जॉर्जिया गाइड स्टोंज ये मॉनिमेंट 19 फीट 3 निंच लंबा है ये 6 ग्रैनाइट स्लैप से बना हुआ है जिसका वेड एक लाक 7,840 किलो ग्राम है और इन स्लैप्स पर विभिन भाशाओं में जैसे की बेबिलोनियन, क्लासिकल ग्रीप, संस्कृत और एजिप्शन हीरो ग्लिफ्स में छोटे मैसेज लिखे गए हैं और ये स्टोन्स दुनिया के लिए एक अनसुलज़र रहसे हैं नमबर पाच पे है टाउस हम टाउस एक मेक्सिको का छोटा ता शहर है जहाँ पे एक विचितर प्रकार की आवाज हम सुनाई देती है ये एक लोग पीच वाइस है जो की शांती में सुनाई देती है और जिसका साउंड एक डीजल इंजन के साउंड जैसा सुनाई पड़ता है और काफी छान बीन के बाद भी इस आवाज का जरिया एक अनसुलज़र रहसे है नमबर चार पे है लेडी डाइस साउंटिस्टों को चाइना में 2000 साल पुरानी एक डेड बाड़ी मिली और इस बाड़ी को लोग हान डेनेस्टी की लेडी डाइस के नाम से जानते है इसकी मृत्यू 50 साल की उमर में 168 से 145 बीसी के बीच में हुई इस मम्मी की खाल बहुती सॉफ्ट है और इसके हाथ और पैर के जॉइंट्स काफी फ्लेक्सिबल है और फोर्ड हो सकते है और इस मम्मी को एक रहसमय लिकुएट से बचाया गया है जिसका पता आज तक साइंटिस्ट ने लगा पाए है नमबर तीन पे है जोडिया किलर 1960 से लेके 1970 के बीच सैंट फ्रांसिस्को में एक किलर हुआ करता था जिसका नाम जोडिया किलर था वो पुलिस और प्रेस को कोड वर्ड में लेटर्स भेजा करता था जिसका अर्थ बहुत ही दिल दलाने वाला होता था उसने लगभग साथ लेटर्स भेजे जिसमें से चार को पुलिस ने क्रैक कर दिया लेकिन तीन आज भी एक अंसुलजी पहली है नमबर दो पे है वाव सिगनल सन 1977 में जेरी आर एहमन को रेडियो फ्रिक्वेंसी के थूँ एक सिगनल मिला ये सिगनल लगभग 50 लाइट यर दूर सेजिटेरियस कॉंस्टलेशन से आ रहा था और ये लगभग 72 सेकेंड तक उन्हें मिलता रहा इस सिगनल का अर्थ निकलता है वाव किसी को नहीं पता कि वो सिगनल क्यों और किसने भेजा लेकिन वो दुनिया की एक अंसुलजी पहलियों में से एक है नंबर वन पे स्पॉंटेनियस कंभश्शन 15 अक्टूबर 1982 जीनी सैफिन अचानक ही आख की लप्टों में सिमट गई उसके पापा जो कि वहाँ मौजूद थे उन्होंने देखा कि उसकी आखों और हाथों से एक रोश्णी निकलन लगी जिसने उसे आख की लप्टों में लप्ट लिया और वहाँ जरासी भी चिलाई और हीली नहीं और वहाँ चेयर पे बैठे बैठे जल गे पुलिस को जिनी के जनने का कोई कारण नहीं मिला और काफी रिसर्च के बाद भी आज वो एक अनसुलजी पहली है तो दोस्तों ये थे दुनिया के दस अनसुलजे रहस्या और यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज उसे लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नमस्कार